जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 मार्च और 28 मार्च 2021 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के योग होंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से इन दो दिनों के बारे में। फिर वो आपकी शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, प्रेम जीवन हो, पारिवारिक जीवन हो, और वैसे भी होली का पर्व है तो उसके बारे में भी बात करेंगे। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले हम इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों की बात कर लेते हैं। जो 27 मार्च का दिन है ये शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है और पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र इस दिन रहेगा। इस दिन वृद्धि नाम का योग बनेगा, साथ में रवि योग भी बनेगा। चंद्रमा की स्थिति सुबह से ही कन्या राशि में होगी। कन्या राशि में चंद्रमा चले जाएंगे सिंह राशि से निकलकर और सूर्य मीन राशि में चल रहे हैं। इस दिन का जो अभिजीत मुहूर्त है वो दोपहर बारह बजकर दो मिनट से बारह बजकर इक्यावन मिनट तक है। अब 28 मार्च का दिन, तो ये होली का पर्व, ये शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि है जो कि होली का पर्व इस दिन मनाया जाता है। बहुत ही सिद्ध दिन है और इस दिन योग भी उतने ही सुंदर बन रहे हैं। उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा, वृद्धि नाम का योग बनेगा और अमृत सिद्धि योग पूरा दिन, सर्वार्थ सिद्धि योग पूरा दिन बनने वाला है। चंद्रमा कन्या राशि में है, सूर्य मीन राशि में है शुक्र के साथ। तो इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजकर दो मिनट से बारह बजकर इक्यावन मिनट तक। ये ग्रह नक्षत्रों की स्थिति है। और देखिए होली का पर्व जो होता है वो बड़ा ही खुशियों का पर्व माना जाता है और इसके साथ साथ ये जो दिन होता है होलिका दहन का दिन, ये उपायों के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। होली और दिवाली ये ऐसे पर्व होते हैं जो सिद्ध कहलाए जाते हैं। इन दिनों में सबसे अधिक पूजा पाठ, सबसे अधिक जो उपाय होते हैं वो किए जाते हैं क्योंकि वो जल्दी ही आपको फल देते हैं। तो चलिए इन दो दिनों के राशि के बारे में जान लेते हैं और साथ में हम होलिका दहन के कुछ ज़रूरी उपाय, ज़रूरी काम भी जानेंगे। तो 27 मार्च का जो दिन है सिंह राशि के लोगों के लिए, इस दिन आपका ध्यान केंद्रित होगा आपके काम पर और आपकी जो ज़्यादातर जो काम है वो पूरे होंगे, जो योजनाएं हैं वो चालू रहेंगी, उन पर ज़्यादा ध्यान आप दे पाएंगे। उनको सफल बनाने के लिए आप अगर किसी का समर्थन पाना चाहते थे, किसी का आप योगदान चाहते थे, तो वो भी आपको मिलेगा। आप बातचीत के ज़रिए अपनी बातों को आगे बढ़ाएंगे, लोगों से जुड़ने की कोशिश करेंगे।
व्यापारी जो इस राशि के हैं, जो बिजनेस करते हैं, उनके लिए ये जो दिन है काफ़ी अच्छा रहेगा। आपको किसी के द्वारा सम्मान की प्राप्ति दी जा सकती है और ये आपके लिए काफ़ी प्रशंसनीय होगा। आर्थिक रूप से भी खुद को आप सुरक्षित महसूस करेंगे। मन में शांति का भाव रहेगा। आपके द्वितीय भाव में चंद्रमा है, धन भाव में, तो ये आपके एक तो धन कमाने की जो गति है उसको तीव्र करेगा, आपकी सोच को बढ़ाएगा। आप कुछ ऐसी चीज़ों की तरफ ज़्यादा ध्यान केंद्रित आपका होगा जहाँ से आप अपने आय के स्रोत ढूंढ सकते हैं। ऐसे लोगों से भी मिल सकते हैं, ऐसे लोगों से मिलकर भी आपको काफ़ी अच्छा रहेगा। अब इस दौरान देखिए आर्थिक रूप से आप अच्छे रहेंगे। धन भाव में चंद्रमा है तो धन की कमी नहीं होगी। निवेश के बारे में भी आप विचार कर सकते हैं। छोटी मोटी यात्रा का योग भी बना हुआ है, कहीं यात्रा भी कर सकते हैं। परिवार के साथ बिताया गया समय आपके लिए आनंद में रहेगा, आनंददायक रहेगा। सामाजिक रूप से भी सक्रिय रहेंगे। अगर आप विवाहित हैं तो इस दौरान घर परिवार का माहौल बड़ा खुशनुमा रहेगा। और अगर आप अविवाहित हैं तो शादी करने का विचार आप बना सकते हैं और शादी करने का विचार बनाते हैं तो विवाह के प्रस्ताव भी आएंगे। जीवन साथी आपका थोड़ा सा आपसे नाराज़ रह सकता है किसी बात को लेकर, तो उनको मनाने का प्रयास करें। मोहक बातें उनको पसंद आएंगी, मोहक बातों से आप उनको मना सकते हैं। कुछ खर्चे का भी योग है, शॉपिंग भी होगी। अब होली का त्यौहार है तो शॉपिंग तो होनी लाजमी है, तो छोटे मोटे आपके खर्चे होंगे। अगर प्रेम जीवन से आप जुड़े हैं, प्रेमी से अनबन है, तो आप अपनी प्रेम से, अपने प्रेम के इजहार से उसको मनाने का प्रयास कर सकते हैं। जो आपके अटके हुए कार्य थे वो कार्य आपके इस दौरान पूरे होने की आशंका पूरी बनी हुई है। विद्यार्थियों के लिए समय भी अनुकूल है और स्वास्थ्य की दृष्टि से भी ये समय अनुकूल रहने वाला है। देवगुरु का आशीर्वाद आपके पक्ष में इस दिन रहेगा। देवगुरु आपके लिए आपके धन संबंधी सभी कार्यों को पूरा करने की पूरी पूरी सावधानी कोशिश करने वाले हैं। अब 28 मार्च की बात कर लेते हैं। होली का दिन है, रात्रि में होली का दहन होगा और मूड आपका काफ़ी रोमांटिक रहेगा इस दिन। धर्म कर्म में रुचि आपकी रहेगी, धर्म के कामों में ज़्यादा समय लगाएंगे, धार्मिक प्रवृत्ति के होंगे, कुछ अच्छी चीज़ें जानना चाहेंगे, अपने जीवन में धर्म के महत्व को जानना चाहेंगे और इसी राह पर आप आप भी चल सकते हैं। खुशी मिलेगी, शांति मिलेगी, मन में शांति का भाव होगा। देखिए, जब मन में शांति होती है तो आपकी बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपकी खत्म हो जाती हैं, क्योंकि जिसके मन में शांति होगी उसकी आधी टेंशन खत्म। तो ऐसी ही कुछ स्थिति आपकी होगी। जो आपका खाली समय होगा उसका आनंद ले पाएंगे। वैसे भी रविवार का दिन है, छुट्टी का दिन है, घर परिवार के साथ अच्छा समय बीतेगा, बच्चों के साथ बाहर घूमने जा सकते हैं, बच्चों को शॉपिंग पर लेकर जा सकते हैं, तो खर्चे का भी योग साथ में है। मनोरंजन, ऐशो आराम के साधनों पर आप खर्च करेंगे, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा खर्च ना करें, इस बात का ध्यान रखें।
कुछ ऐसे व्यक्तियों से जुड़ना होगा जो काफ़ी आपके लिए प्रशंसनीय है, काफ़ी आपके लिए माननीय है और उनसे मिलकर आपको अच्छा भी लगेगा। जो विवाह के योग्य हैं उनके जीवन में खुशियां दस्तक देने वाली हैं, खूब खुशियां मिलने वाली हैं। अविवाहित लोगों के लिए ये समय सबसे अधिक अनुकूल है। खुशियों का समय, खुशियों का साथ, परिवार का साथ, सब कुछ होगा और पैसों से जुड़ी जो समस्या थी उसमें सफलता मिलेगी। आप काफ़ी भावनात्मक भी रहेंगे। अब जब इंसान ज़्यादा भावनात्मक होता है तो मन बेचैन हो जाता है, तो थोड़ा सा यहाँ आपको अपनी खुद पर कंट्रोल करना होगा। परिवार का साथ आपके लिए अच्छा होगा और वो आपको हिम्मत देगा। अपने लव पार्टनर पर आपको विश्वास करना है, उनकी बातों पर विश्वास करना है, स्ट्रांग बनना है, तभी आप अपनी लव लाइफ को अच्छे से निभा पाएंगे। बाकी ये जो दिन है होली का दिन है, शाम के समय होली का दहन होगा और होली का दहन बहुत महत्वपूर्ण होता है। इस दिन बड़े सुंदर योग भी बन रहे हैं, उन योगों का प्रभाव भी आपके लिए होगा। अगर आपके आपको आपके परिवार में किसी को स्वास्थ्य संबंधी परेशानी है, आपका व्यापार नहीं चल रहा है, काम नहीं बन रहे हैं, नौकरी में उन्नति नहीं हो रही है, नौकरी नहीं लग रही है, तो आप एक कार्य करें, जो पूजा का नारियल होता है उसे अपने ऊपर से सात बार आप उतारें और चुपचाप ले जाकर होलिका दहन में डालें। होलिका दहन के साथ ही आपकी जो नेगेटिविटी है, जो नज़र है, जो पॉजिटिव नेगेटिव विचार है या जो भी नकारात्मक चीज़ है वो सभी नष्ट होगी। पॉजिटिविटी का आपके लिए यहाँ संचार होगा और ये बहुत उत्तम होता है। होलिका दहन में नेगेटिविटी आपकी खत्म हो जाएगी तो बहुत हद तक आपको रिलीफ देखने को मिलेगा। छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, इनको अपने जीवन में ज़रूर करके देखें। कई बार ये छोटी चीज़ें बड़े मायने रखती हैं। और अपनी जो होलिका दहन की राख है उसको अपने घर के हर कोने में छिड़कें, वहाँ से भी आपके घर की नेगेटिविटी दूर हो जाएगी। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, हमारे इस वीडियो को ज़्यादा।